नमस्कार, सलाम। न्यूज़ क्लिक के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। मैं हूँ मुकुल सरल। सबसे पहले हेडलाइन। हिमाचल प्रदेश में सेब के उचित दाम न मिलने से गुस्साए किसानों का प्रदेशव्यापी विरोध प्रदर्शन। कोविड मृत्यु प्रमाण पत्र मामले में सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र को लगाई फटकार। 23 सितंबर तक का दिया समय। पेगासस जासूसी मामले में केंद्र सरकार ने एफिडेविट दायर करने से किया इनकार। सुप्रीम कोर्ट सख्त। केंद्र ने शिशु अधिकार, जलवायु परिवर्तन पर काम कर रहे 10 NGO की फंडिंग पर लगाई रोक। और कोरोना अपडेट, देश में 24 घंटों में 25,404 नए मामले, तीन सौ उनतालीस मरीजों की मौत। सबसे पहले बात हिमाचल की, सेब के किसानों की। सेब की खेती से हिमाचल को पहचान दिलाने वाले किसान आजकल काफी परेशान हैरान हैं। अब ये निराशा गुस्से में बदलती जा रही है, तो वहां के किसानों ने सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। मंडियों में मनमानी, अपने उत्पाद का सही दाम न मिलने और सेब के दाम गिरने से परेशान किसानों ने 13 सितंबर सोमवार को प्रदेश भर में प्रदर्शन किए। ये प्रदर्शन हिमाचल किसान सभा के नेतृत्व में बनी 25 किसान यूनियनों के संयुक्त मंच, संयुक्त किसान मंच के बैनर तले किया गया। सोमवार को शिमला, कुल्लू, किन्नौर, मंडी, सोलन, सिरमौर और अन्य जिलों में मंडल, ब्लॉक और उपमंडल स्तर पर जयराम सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किया गया। इस दौरान प्रदेश सरकार को 13 सूत्रीय मांग पत्र भी भेजा गया। इसमें सेब को न्यूनतम समर्थन मूल्य देने की मांग प्रमुखता से उठाई गई है। इस प्रदर्शन में किसान नेता और माकपा विधायक राकेश सिंघा ने भी भाग लिया। किसानों का कहना है कि मंडियों में हो रही मनमानी पर सरकार चुप्पी साधे हुए है और 2005 में किसानों को हक दिलाने वाले हिमाचल प्रदेश कृषि और बागवानी उत्पाद मार्केटिंग विकास व नियमन एक्ट भी आज तक लागू नहीं हुआ है। सरकार भी अपनी जिम्मेदारी से भाग रही है। इस बार किसान बिचौलियों के बढ़ते प्रभाव से भी और मुश्किल में हैं। अब किसानों ने अपने हक के लिए आर पार की लड़ाई लड़ने की ठानी है। देश भर में कोरोना संक्रमण से जान गंवाने वालों को मौत की वजह का प्रमाण पत्र जारी करने और मुआवजा देने के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार को 23 सितंबर तक गाइडलाइन जारी कर अनुपालन रिपोर्ट दाखिल करने के निर्देश दिए हैं। साथ ही कोर्ट ने कहा है कि कोरोना के कारण खुदकुशी को भी Covid 19 से मौत माना जाए।
सुप्रीम कोर्ट ने कोविड संक्रमण से ग्रस्त मरीज की खुदकुशी करने के मामले में मौत का कारण कोविड न मानने के फैसले पर सरकार को फिर से विचार करने को कहा है। सुनवाई के दौरान कोर्ट ने कहा कि इसे स्वीकार नहीं किया जा सकता। गाइडलाइन में कुछ मुद्दे हैं जिन पर सरकार फिर से विचार करे। अब इस मामले की अगली सुनवाई 23 सितंबर को होगी। इस बीच सुप्रीम कोर्ट के दिशा निर्देशों का पालन न करने की वजह से केंद्र पर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट यानी अवमानना का मामला दर्ज करने के लिए एक याचिका दायर की गई है। यह याचिका दीपक कंसल ने दायर की है। याचिका सुप्रीम कोर्ट के 30 जून के आदेश का पालन न करने की वजह से दायर की गई है। पेगासस जासूसी मामले में सोमवार को ही सुनवाई के दौरान केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में कहा कि वो इस मामले की जांच की पड़ताल के लिए दायर की गई याचिकाओं को लेकर एफिडेविट दायर नहीं करेगी। केंद्र सरकार ने मुख्य न्यायाधीश जस्टिस एन वी रमन्ना की खंडपीठ के आगे यह कहा कि आतंकी संगठनों को यह नहीं पता चलना चाहिए कि आतंक से लड़ने के लिए किन सॉफ्टवेयर्स का इस्तेमाल हो रहा है। केंद्र के हलफनामा दाखिल न करने के निर्णय के बाद सुप्रीम कोर्ट ने इस केस का ऑर्डर रिजर्व रखा है। सुप्रीम कोर्ट अब अगले दो दिनों में एक अंतरिम आदेश पास करेगा। सुप्रीम कोर्ट में केंद्र सरकार ने एक बार फिर राष्ट्रीय सुरक्षा का हवाला दिया है, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि वो राष्ट्रीय सुरक्षा के तर्क को समझता है, इसलिए सरकार से सिर्फ लोगों के फोन हैक करने जैसे दावों पर प्रतिक्रिया मांगी गई है। जस्टिस सूर्यकांत ने कहा, पिछली बार भी राष्ट्रीय सुरक्षा का तर्क आया था और हमने साफ किया था कि कोई भी किसी भी तरह से राष्ट्रीय सुरक्षा में दखल नहीं दे सकता है। हमने आपसे पूछा था कि व्यक्तिगत रूप से लोगों के फोन हैक होने का दावा है तो आप अपना एफिडेविट फाइल करिए, जिसको यह अधिकार दिया गया है। द हिंदू में सोमवार को छपी खबर के अनुसार केंद्र सरकार ने शिशु अधिकार, जलवायु परिवर्तन और पर्यावरण प्रोजेक्ट पर काम कर रहे 10 अंतर्राष्ट्रीय गैर सरकारी संगठनों यानी NGO की फंडिंग पर रोक लगा दी है। अखबार ने आरबीआई द्वारा सभी बैंकों को जारी किया एक नोटिस भी लगाया है, जिसमें कहा गया है कि केंद्र सरकार ने कई अंतर्राष्ट्रीय संगठनों को प्रायर रेफरेंस कैटेगरी लिस्ट में रखने को कहा है। इस लिस्ट पर इस लिस्ट पर होने का मतलब है कि जब भी कोई विदेशी दानकर्ता इन संगठनों को कुछ दान करना चाहता है तो उसे गृह मंत्रालय से अनुमति लेनी पड़ेगी। द हिंदू के मुताबिक इस लिस्ट में 80 से ज़्यादा अंतर्राष्ट्रीय संगठन हैं, जिनमें अमेरिका के तीन NGO, ऑस्ट्रेलिया के दो, European climate foundation, United Kingdom के तीन और संयुक्त अरब अमीरात के भी संगठन शामिल हैं।
अब बात कोरोना की। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज मंगलवार 14 सितंबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में 24 घंटों में कोरोना के 25,404 नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से एक दिन में तीन सौ उनतालीस मरीजों की मौत हुई है, जिनमें से हरियाणा में 121 मरीजों की मौत हुई है। वहीं केरल में निन्यानवे, महाराष्ट्र में 27 और तमिलनाडु में 22 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इस बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित सैंतीस हजार एक सौ सत्ताईस मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में बारह हजार बासठ मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना संक्रमण के मामलों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ बत्तीस लाख नवासी हजार पाँच सौ उन्यासी हो गई है, जिनमें से अब तक चार लाख तैंतालीस हजार दो सौ तेरह लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित सत्तानवे दशमलव पाँच आठ फीसदी यानी तीन करोड़ चौबीस लाख चौरासी हजार एक सौ उनसठ मरीजों को ठीक किया जा चुका है और देश में एक्टिव मामलों की संख्या घटकर एक दशमलव जीरो नौ फीसदी यानी तीन लाख बासठ हजार दो सौ सात हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक पिछहत्तर करोड़ बाईस लाख अड़तीस हजार तीन सौ चौबीस डोज दी जा चुकी हैं, जिनमें से अठहत्तर लाख छियासठ हजार नौ सौ पचास वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। तो आज डेली राउंडअप में बस इतना ही। हमारी खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप हमारी हिंदी और अंग्रेजी वेबसाइट पर आ सकते हैं। हमें ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। शुक्रिया।